जी है।
89 जो है हिंदुओं का पलायन कश्मीर से हुआ, पलायन हुआ और 89 कश्मीरी जो है मारे गए उसमें, और उसके उससे डर कर जो है तीन चार लाख कश्मीरी जो है भागकर हिंदुस्तान यानी कश्मीर छोड़कर पूरे देश में आ गए, दिल्ली में आ गए और जगह आ गए।
जी जी। देश में आए जी जी।
और उसकी बनिस्बत जो मुसलमानों की हत्या उसी दौरान हुई वो 1635 थी।
पैंतीस के लाख हाँ।
तो कहाँ 89 मारे गए, कहाँ 1635 मारे गए।
पैंतीस जी।
तो 1635 को मारा किसने? सवाल ये 89 जो हिंदू थे उनके बचे हुए लोगों ने मारा? नहीं, हिंदुओं ने मुसलमानों को नहीं मारा, बल्कि ये मुसलमान कश्मीर से आए आतंकवादियों की वजह से मारे गए।
मारे गए जी बिल्कुल जी
तो सीधी सी बात यह है कि हिंदुओं को भी कश, पाकिस्तानी आतंकवादियों ने मारा और कश्मीरी मुसलमान को भी पाकिस्तानी आतंकवादी ने मारा, और इस बात को छिपाने के लिए भारत सरकार लगी हुई है।
जी। जी जी।
भारत सरकार को कोई मंत्री नहीं बोला कि आतंकवादियों ने हमारे लोगों को मारा। भारत सरकार एक तरह से इस फिल्म के माध्यम से पाकिस्तान के गुनाहों को माफ करके हिंदुस्तान के मुसलमान के मुंह पर कालिख लगाना चाहती है, और उसके लिए वो क्या कर रही है, बार बार ये सिद्ध करने की कोशिश करती है कि ये जो लोगों का पलायन हुआ कांग्रेस की वजह से हुआ।
जी बिल्कुल बिल्कुल। जी जी जी।
जबकि मैंने पहले भी बार कहा, सबको पता है कि उस समय जगमोहन आपके मुख्यमंत्री थे, रूबिया सईद का जब किडनैप हुआ तो उसको छुड़वाने के लिए आरिफ मोहम्मद खान और आई के गुजराल गए थे, तब भी फारूक अब्दुल्ला ने मना कर दिया था कि मैं पांच आतंकवादियों को नहीं छोड़ूंगा। तब केंद्र सरकार ने उनकी सरकार बर्खास्त की और उस समय के जो जगमोहन है उन्हें बाद में अटल बिहारी वाजपेयी ने मंत्री बनाया, और अटल बिहारी वाजपेयी और लाल कृष्ण आडवाणी वीपी सिंह की सरकार को उस समय जब ये सब कांड हो रहे थे तब बाहर से समर्थन दे रहे थे।
जी। बिल्कुल जी जी। जी।
तो इसके लिए इसका मतलब यह है कि कश्मीरी फाइल देखें आप तो समझ लीजिए इसके लिए जिम्मेदार कौन आदमी है। इसके लिए जिम्मेदार नरेंद्र मोदी है, क्योंकि 89 में नरेंद्र मोदी संघ की तरफ से कश्मीर के मामलों का प्रभारी था।
जी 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 बिल्कुल।
तो नरेंद्र मोदी को सारी बात सब पता है, और इसीलिए नरेंद्र मोदी अपनी जान को बचाने के लिए झूठ फैला रहा है कि कश्मीर फाइल में सच दिखाया गया है, बल्कि सच यह है कि कश्मीर फाइल में झूठ झूठ और प्रोपेगेंडा दिखाया गया है। और सबसे बड़ा वक्तव्य उस औरत का है, उस आदमी का है, जिसमें फिल्म में दिखाते हैं कि एक औरत के पति को मारा और उसके खून से चावल को रंग कर उसको खिलाया गया। तो उसके भाई ने, जो आदमी मारा गया, उसके भाई ने कहा ऐसी कोई घटना नहीं हुई, ये झूठी घटना है और ये वैसी घटना है जैसे कसाब के बारे में इनका जो मंत्री वो वकील था वो बार बार हम्म बम्बई का, वो बार बार कहता था कि कसाब ने बिरयानी मांगी और हम उसे बिरयानी खिलाते थे।
जी। और बिरयानी। <laughs> जी जी। <laughs>
बाद में उसने पद्मश्री मिलने से पहले कहा, अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार ने जब उसे पद्मश्री दी तो उसने कहा मैं झूठ बोलता था, कसाब ने कभी बिरयानी नहीं मांगी, हमने कभी बिरयानी नहीं दी।
जी।
लेकिन जो शिंदे नाम का वो जो मान सतीश मान सिंह है, मान शिंदे नाम का जो वकील था, वो झूठ बोलता रहा कि कसाब बिरयानी मांगता था ताकि कांग्रेस की सरकार को बदनाम किया जा सके, मनमोहन सिंह की सरकार को बदनाम किया जा सके।
जी।
तो आप ये मान लीजिए कि संघ के लोग झूठ बोलते हैं, झूठ के अलावा कुछ नहीं बोलते।